नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इलाहाबाद स्टेट यूनिवर्सिटी व अन्य महाविद्यालय के जितने भी विद्यार्थी हैं smartphone tablet को लेकर इस समय की बड़ी खबर बता रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर परीक्षा लगभग समाप्त हो चुकी है और यहाँ पर smartphone tablet कब मिलेगा। आपने बोला था कि परीक्षा के बाद smartphone tablet आपके महाविद्यालय की तरफ से दिया जाएगा। खासकर वो विद्यार्थी जो वार्षिक परीक्षा के B A, B S C, B com के छात्र हैं वो लगातार कमेंट कर रहे हैं और पूछ रहे हैं बार बार। और यहाँ पर दोस्तों बता दें आप लोगों का जो है स्कॉलरशिप अभी तक नहीं आया है। तो दोस्तों सभी प्रयास कर चुके हैं, आपने जो है एप्लीकेशन डाल दिया है और यहाँ पर जो है टोल फ्री नंबर से आपने शिकायत भी दर्ज कर दी है, लेकिन फिर भी अभी तक आपका स्कॉलरशिप नहीं आए आया है अभी तक। तो दोस्तों ऐसे जितने भी विद्यार्थी हैं वो इस वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखेंगे। आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे कि आपकी अभी स्कॉलरशिप आएगी या अब नहीं आएगी। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताते हैं आपको सारी जानकारी।
तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी को बता दें कि जितने भी स्टूडेंट वार्षिक परीक्षा के हैं और उनका smartphone tablet कब मिलेगा, तो यहाँ पर आपको बता दें आपका smartphone tablet के लिए टेंडर जारी हो चुका है, जैसा कि न्यूज़ पत्र में देख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर न्यूज़ पत्रों के मुताबिक यहाँ पर आपका smartphone इस वर्ष नहीं मिलेगा, यानी कि 2023 में नहीं मिलेगा, जनवरी के 2024 में मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बता दें कि जुलाई से आप सभी का smartphone सभी विद्यार्थियों को मिलेगा, अभी हाल ही में खबर आई है। तो दोस्तों यहाँ पर परीक्षा लगभग समाप्त हो चुकी है और रिजल्ट आप लोगों का इसी 15 से 20 दिन में आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी पुराने छात्र थे, नए छात्र हैं और जिनको भी इसको इस smartphone tablet का लाभ नहीं मिला है, उन सभी विद्यार्थियों को स्मार्ट smartphone tablet दिया जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं जिन भी स्टूडेंट का जो है स्कॉलरशिप अभी तक नहीं आया है। दोस्तों यहाँ पर बता दें कि सभी प्रयास आप कर चुके हैं, तो दोस्तों आपका स्कॉलरशिप अब इसके बाद कोई ऑप्शन नहीं है। अब स्कॉलरशिप भी भेजना गवर्नमेंट ने बंद कर दिया है। तो दोस्तों अब पूरी तरह से आप आशा छोड़ दीजिए, अब कोई भी ऑप्शन आपके पास नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शन थे करेक्शन से लेकर यहाँ पर जो है एप्लीकेशन टोल फ्री नंबर से अप जो है शिकायत दर्ज करना, ये सारी चीज़ें दोस्तों सभी छात्र करके थक गए हैं। लेकिन इस बार भ्रष्ट अधिकारियों के चलते दोस्तों सभी छात्रों का जो है स्कॉलरशिप नहीं आया है। बहुत सारे ऐसे छात्र थे जिनका सभी फॉर्म में कोई भी गलती नहीं थी, फिर भी उनका स्कॉलरशिप नहीं आया है।
दोस्तों, लगातार न्यूज़ पत्र में घोटाले को लेकर, स्कॉलरशिप घोटाले को लेकर न्यूज़ भी आई है। तो दोस्तों, ऐसे तमाम भ्रष्ट अधिकारियों के चलते यहाँ पर स्कॉलरशिप आना विद्यार्थियों की मुश्किल है। दोस्तों, यहाँ पर आपका स्कॉलरशिप अब संभव नहीं है। फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो को आप लोग शेयर ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो के बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। जय हिंद।